तो जो जाईलम है यह 4 टाइप्स के एलिमेंट से मिलके बना हैं, कितने टाइप्स के? 4 टाइप्स, तो जहां पर हम बात करेंगे, सबसे पहले, जाईलम ट्र्याइप्स की, ठीक है? और जैसे हमने अभी बात किती ना, कि इसमें living और non-living दोनों टाइपस की cells होती है तो आई एब देखते हैं Tracheids क्या है non-living? ठीक है? Tracheids क्या है non-living? Non-living elongated cells with tapering end. अगर जब ही अभी Tracheids के बारे में हमने बात की तो हमने कहा था कि यह non-elongated taprated इनके जो ends है वो यहाँ पे और यहाँ पे taprated है ओके चप्टे जिसे कहते हैं या नोकीले चप्टे तो यह इस तरह के ends है the wall is highly thickened, thickened wall है with lignin और यहाँ पे क्या है कहीं कहीं पे certain circular spots जो है जहाँ पे present है वहाँ पे लिखने नहीं होता है तो इन्हें कहते हैं pits ठीक है? pits मतलब खाली जगा तो यहाँ पे circular spots ऐसे ऐसे चोटे-चोटे हैं यहाँ पे आपको लिखने नहीं मिलेगा इन्हें कहते हैं pits okay तो इने pits कहते हैं now let's move देखते हैं अगे क्या है इसमें जाइलम में कितने टाइप्स के elements है कितने टाइप्स के elements मिलकर बना हुआ है जाइलम वह हम बात करेंगे यहाँ पे ठीक है तो देखें जाइलम इस consists of four types of elements तो ट्रैकीट की बात हमने अभी कर लिए चलिए आप बात करते हैं वेसल्स की वेसल्स जैसा की नाम है तो यह cylindrical होंगे आपको पता ही है cylindrical tube like structures placed one above the other ठीक है अभी आप जब figure देखेंगे तो आपको समझ में आएगा यहाँ पे बात कर लेते हैं तो यह एक से दूसरे एंड से क्या है जुड़े हुए एक के उपर एक one above the other तो अगर आप देखना चाहें तो आप देखना चाहें तो आप देख रहे हैं ट्रैकीट्स जो भी हमने बात की थी ट्रैकीट्स की तो आपको यहाँ पर देख रहा होगा कि यह यह चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे सर्कुलर स्वाट्स आपको दिख रहे हैं यह क्या हैं यह पिट्स है ठीक है और यह टापरिंग एंड और यहाँ पर यह पोईंटेंड ओ गया तो यह तो होगया आपका ट्रैकीट्स अब हम जब वैसल की बात कर रहे थे तो इ दिखते हैं यहाँ पर, you can see, the end wall of vessel, ठीक है, the end wall of vessel dissolve partially or completely forming continuous channels, इस लिए अभी देखते हैं, यह इसी channel के थूह ही, जो xylem है, वो water को ट्रांसपोर्ट करेगा, a vessel is also a non-living, तो हमने tracheids पढ़ा, वो भी non-living और vessels भी non-living, क्यों, क्यों इनमें, यह lignified cells से बनी हुई है, ठीक है, lignin इनमें present होता है, तो जहां lignin होता है, जादा तर से वो non-living cells ही होती है, आपको यह learn रखना है, tracheids and vessels are conducting elements in the xylem, main conduction के लिए कौन-कौन responsible होगा, water conduction के लिए, tracheids and vessels, okay, so you have to learn this.